चलो बच्चों, तो आज हम लोग MATHS में चैप्टर नंबर 8 कंटिन्यू करें, जिसका नाम है TRIGONOMETRY। देखो कल हमने TRIGONOMETRY का इंट्रोडक्शन समझा था ना। TRIGONOMETRY MATHS की आपकी बिल्कुल नई फील्ड, बिल्कुल नया टॉपिक, उसके बारे में हमने समझा था। उसके 6 बेसिक रेशियो की फार्मूलाज हमने देखी थी, देखी थी ना। TRIGONOMETRY के 6 बेसिक रेशियो के जिसके ऊपर पूरा TRIGONOMETRY टिका हुआ है, कि जिनमें 6 रेशियोज में sine, cos, tan, cosec, sec, cot, ये 6 रेशियोज, इनके ऊपर ही तो पूरा TRIGONOMETRY टिका हुआ है ना, बरोबर कि नहीं। और इनके रिलेटेड एक्सरसाइज 8.1 में हमने पहला क्वेश्चन किया था, एक ही क्वेश्चन किया था, समझा था कि भाई इनका यूज़ कैसे करना है। अब आगे उसे कंटिन्यू करें। आपकी TEXTBOOK साथ में रखो, एक्सरसाइज 8.1 में सेकंड क्वेश्चन देखें। तो देखो सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि उसमें लिखा हुआ है कि इन दिस फिगर, आपके साइड में फिगर बना हुआ है, TEXTBOOK में ही देखो कि साइड में एक ड्राइंग बनी हुई है ट्राइंगल पी क्यू आर। ये ऐसी एक ड्राइंग बनी हुई है कि जिसमें triangle P Q R, Q यहाँ पर है, पी एंड आर, ठीक है, कि जिसमें यहाँ पर लिखा हुआ है 12 सेंटीमीटर और यहाँ पर 13 सेंटीमीटर लिखा हुआ है। ऐसी एक ड्राइंग दी गई है और जिसमें लिखा हुआ है क्वेश्चन में कि find tan P minus cot R. समझना कि इसमें ऐसे लिखा हुआ है find tan P minus cot R, ये हमें ढूंढना है, बराबर। तो देखो हमें वैल्यू ये ढूंढनी है कि tan P minus cot R, इन दोनों का माइनस करना है। तो उसके लिए पहले हमें tan P की वैल्यू, कॉट आर की वैल्यू वो पता होनी चाहिए ना, बराबर ना। और उससे भी पहले कल जैसे मैंने बताया था कि हम लोग अभी बेसिक सम्स सीख रहे हैं, आपकी पहली एक्सरसाइज है, बेसिक क्वेश्चन सीख रहे हैं उसमें, तो जिसमें सबसे पहले ट्राइंगल में हमें तीनों साइड की वैल्यू पता होनी चाहिए। सबसे पहला स्टेप कि भाई ट्राइंगल में तीनों साइड की वैल्यू हमारे पास होनी चाहिए। यहाँ पर देखो ये 13 दिया हुआ है, ये 12 और ये नहीं है पहले, तो इसे ढूंढने के लिए क्या करेंगे, तो ऐसे राइट एंगल ट्राइंगल में कोई भी एक साइड ढूंढनी हो तो उसके लिए सिंपल पाइथागोरस फार्मूला यूज होती है, बराबर ना। कौन सी फार्मूला यूज होती है, पाइथागोरस फार्मूला। तो इसमें, इसमें भी हम लोग पाइथागोरस फार्मूला से ढूंढ सकते हैं ना कि ये क्यू आर की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, बराबर कि नहीं। तो यहाँ पर यहाँ पर हम लोग पाइथागोरस की फार्मूला यूज़ करें, जहाँ राइट एंगल हो उसके सामने ये हाइपोटेनियस होता है। यहाँ से शुरू होगी फार्मूला कि P R square equal to P Q square plus Q R square, P R square equal to P Q square plus Q R square, ये फार्मूला ना कि जिसमें पी आर स्क्वायर, तो पी आर स्क्वायर होगा थर्टीन, थर्टीन का square equal to P Q square, तो पी क्यू होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व का square plus Q R square, तो वो ढूंढना है हमें क्यू आर स्क्वायर। जहाँ पे लिखेंगे थर्टीन का स्क्वायर, तो थर्टीन का square one sixty nine equal to twelve square, तो ट्वेल्व स्क्वायर वन फोर्टी फोर और प्लस, प्लस क्यू आर स्क्वायर। तो अब अगर क्यू आर स्क्वायर फाइंड करना है तो वन फोर्टी फोर क्या हो जाएगा, इसके साथ माइनस में हो जाएगा, मतलब ऐसे हो जाएगा कि Q R square equal to one sixty nine minus one forty four, बराबर ना। Q R square equal to one sixty nine minus one forty four, so Q R square, Q R square equal to twenty five, one sixty nine में से वन फोर्टी फोर माइनस तो ट्वेंटी फाइव, और ये ट्वेंटी फाइव तो उसका square root Q R equal to कितना होगा, फाइव होगा। उसका स्क्वायर रूट ना, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर रूट, ये क्यू आर मिल जाएगा फाइव सेंटीमीटर, बराबर। ये तीनों साइड सबसे पहले मिल गई ना, ये तीनों साइड मिल गई, तो अब उसके बेसिस पर पहले टेन पी और कॉट आर इन दोनों की वैल्यू अलग से ढूंढेंगे और फिर इसमें रख दें, फिर उन दोनों का माइनस करें ना। तो सबसे पहले टेन पी की वैल्यू ढूंढें, यहाँ पर लिखें कि सबसे पहले यहाँ टेन पी, तो टेन पी की वैल्यू क्या आएगी, तो देखो पहले टेन की फार्मूला, टेन पी हमें फाइंड करना है तो टेन की फार्मूला यूज करें ना। टेन की फार्मूला क्या आती है, opposite side upon adjacent side, ऐसा ना, opposite side upon adjacent side, and tan according to P, P के अकॉर्डिंग फाइंड करना है। तो ये रहा पी, पी एंगल ये है, तो इसके हिसाब से फार्मूला में opposite side and adjacent side, तो पी की अपोजिट साइड कौन सी हुई, अपोजिट साइड ये हुई क्यू आर, और एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, एडजेसेंट मतलब उसके पास में, ये तो हाइपोटेनियस ही रहता है, बराबर ना, ये उसके सामने हुई अपोजिट साइड और ये उसके पास में हुई एडजेसेंट साइड, तो अपोजिट साइड क्यू आर और एडजेसेंट साइड पी क्यू, बराबर ना। तो इसमें जो फार्मूला आती है ना opposite side and adjacent side, तो opposite side Q R, adjacent side P Q, Q R upon P Q, तो क्यू आर की वैल्यू फाइव और पी क्यू की वैल्यू ट्वेल्व, answer मिल जाएगा इसका फाइव अपॉन ट्वेल्व, बराबर। ये टेन पी की वैल्यू मिल गई। उसके बाद ढूंढेंगे कॉट आर, फिर दोनों का माइनस करना है, तो अब कॉट आर की वैल्यू ढूंढें, तो कॉट आर, कॉट की फॉर्मूला क्या, कॉट की फॉर्मूला क्या आती है, adjacent side upon opposite side, ऐसा ना, adjacent side upon opposite side. लेकिन इसमें ढूंढना है cot according to R, R के अकॉर्डिंग, मतलब आर को ध्यान में रखकर ढूंढना है। तो आर को ध्यान में रख के ढूंढो, formula wise adjacent and opposite, ये छह फार्मूला तो आपको बेसिक माइंड में बैठ ही जानी चाहिए, तो ही सम्स होंगे, ये चीज़ ध्यान रखना, बरोबर। तो ये पहले फार्मूलाज अच्छी तरह से याद रख लो, कहीं पे भी कॉट बोले मतलब माइंड में आ जाना चाहिए कि भाई adjacent side upon opposite side, ये ऑन द स्पॉट माइंड में आना चाहिए। तो इसमें अगर वैल्यू रखे ना अब, तो देखो आर के अकॉर्डिंग हमें ढूंढना है, आर के हिसाब से, तो उसके हिसाब से एडजेसेंट साइड, तो उसकी एडजेसेंट साइड ये हुई, आर के हिसाब से एडजेसेंट साइड ये हुई पास में क्यू आर, और अपोजिट साइड, तो अपोजिट साइड ये हुई सामने पी क्यू, मतलब कॉट आर में भी हो जाएगा Q R upon P Q, तो क्यू आर की value five and P Q की वैल्यू ट्वेल्व, वैसा ही हुआ ना। इसकी एडजेसेंट साइड क्यू आर वो फाइव और अपोजिट साइड पी क्यू वो ट्वेल्व, बरोबर, उसमें भी five upon twelve means tan P minus cot R अगर करें ना, तो टेन पी की वैल्यू होगी five upon twelve minus cot R, और कॉट आर की वैल्यू भी होगी फाइव अपॉन ट्वेल्व, दोनों का answer मिल जाएगा जीरो। दोनों सेम नंबर माइनस करो क्या बचेगा, जीरो ही बचेगा ना फिर, है कि नहीं, समझ आई ना बात है। तो देखो सिंपल था ना ये क्वेश्चन कि हमें इस ड्राइंग पर से tan P minus cot R ढूंढना था, तो हमने क्या किया, पहले ड्राइंग में तीनों साइड से फाइंड कर लिए और उसके बाद टेन पी और कॉट आर की वैल्यू ढूंढ ली और वो वैल्यू यहाँ पे रख दी हमने, ठीक है। देखो हर सम के लिए बेसिक ये फार्मूलाज आपको ध्यान होनी चाहिए, तो उसके बेस पर सब सम्स होंगे। अब जैसे सेकंड किया ना, तो अब इसे रफ करें और उसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन करें, इसे अच्छी तरह से लिख लेना पहले, बराबर। देखो कि अब थर्ड में क्या दिया हुआ है, थर्ड वाले क्वेश्चन में ऐसा लिखा हुआ है कि if sine A equal to three upon four, calculate cos A and tan A. यहाँ पर वैल्यू दी गई है sine A, sine A three upon four है, तो उस पर से कॉस और टेन ढूंढना है। इसमें तो कोई ड्राइंग भी नहीं है, नहीं है ना, तो अगर ड्राइंग नहीं है तो हम लोग ड्राइंग बनाएंगे उसमें, बरोबर। इसमें क्या करेंगे कि खाली साइन ए दिया हुआ है थ्री अपॉन फोर और हमें कॉस और टेन ढूंढना है, तो सबसे पहले तो हमें ट्राइंगल बनाना पड़ेगा यहाँ पर, बरोबर, कि यहाँ पर ट्राइंगल बनाना पड़ेगा। कि देखो यहाँ अगर हम लोग एक ट्राइंगल बना दें क्वेश्चन वाइज के बाद राइट एंगल ट्राइंगल ना, अभी तक तो हम लोग सब राइट एंगल ट्राइंगल ही बना रहे हैं, ठीक है, कि इसमें पूरे सब क्वेश्चंस में राइट एंगल ही बनाना है हमें, नॉर्मल ट्राइंगल नहीं।
तो यहाँ पर ट्राइंगल ए बी सी ऐसा नाम देंगे, लेकिन अब एक चीज ध्यान दिया करो कि यहाँ पे जो हमें नाम देना है ना, साइन ए दिया हुआ है तो चलो ए बी सी नाम देंगे, लेकिन एक ध्यान देना कि यहाँ पर जो नाम दिया हो ना, जैसे साइन ए, तो ये एंगल कभी भी, ये नाम कभी भी राइट एंगल पे नहीं आएगा, बरोबर। ए कभी भी राइट एंगल पे नहीं होगा, ये चीज ध्यान रखना, ठीक है। क्योंकि हम लोग जैसे गिनते हैं ना साइन ए, तो या तो यहाँ पे आएगा तो उसके अकॉर्डिंग नहीं गिनते, एडजेसेंट अपोजिट हाइपोटेनियस, बरोबर। या तो फिर यहाँ पे ए होगा तो इसके अकॉर्डिंग गिनेंगे, एडजेसेंट अपोजिट हाइपोटेनियस, ऐसे। एक ये यहाँ जो नाम हो वो नाम कभी भी राइट एंगल पे नहीं लिखेंगे। तो आप लोग ऐसे भले लिख सकते हो कि ट्राइंगल ए बी सी के बी राइट एंगल है, या भले सी राइट एंगल लिख सकते हो, बी वहां लिख सकते हो, चलेगा, लेकिन ए कभी भी राइट एंगल पे नहीं आएगा, बरोबर, ये ध्यान देना। तो देखो यहाँ पर ये साइन ए की अब वैल्यू दी गई है ना थ्री अपॉन फोर, ठीक है ना, साइन ए की वैल्यू। तो देखो साइन ए की फार्मूला क्या आती है, साइन ए की मतलब साइन की फार्मूला, उसकी फार्मूला आती है opposite side upon hypotenuse, opposite and hypotenuse, मतलब ये जो ऊपर की नंबर दिया हुआ है ना, ये अपोजिट साइड का नंबर है, और जो नीचे नंबर दिया हुआ है वो हाइपोटेनियस का नंबर है, बरोबर ना। लॉजिकली ऐसा ही ना कि देखो साइन की फार्मूला यही आती है अपोजिट एंड हाइपोटेनियस, मतलब ये थ्री अपोजिट पे हुआ और फोर हाइपोटेनियस पे हुआ। तो यहाँ साइन ए दिया हुआ है, मतलब अकॉर्डिंग टू ए देखें तो अपोजिट साइड कौन सी हुई, अपोजिट साइड कौन सी हुई, तो अपोजिट साइड ये हुई बी सी, तो मतलब अपोजिट साइड पे ये लिख सकते हैं ना थ्री सेंटीमीटर लिख सकते हैं ना, ये थ्री के अपोजिट साइड ये हुई, और अपॉन हाइपोटेनियस फॉर्मूला में साइन में अपॉन हाइपोटेनियस, तो हाइपोटेनियस कौन सा होता है, हाइपोटेनियस ये होता है ए सी, तो मतलब हाइपोटेनियस इस पे लिख सकते हैं फोर सेंटीमीटर, ये फोर सेंटीमीटर, बरोबर। पहले वाले में क्या था, फार्मूला पर से नंबर लिखते थे, अब यहाँ नंबर पर से हमने फार्मूला बनाई, ऐसा ना कि देखो ये थ्री अपॉन फोर दिया हुआ था तो उसी साइन की फार्मूला अपोजिट एंड हाइपोटेनियस, तो उसके हिसाब से ए का अपोजिट कौन सा, ये थ्री, और हाइपोटेनियस कौन सा हुआ, ये फोर, ये, बरोबर। इसे लिखेंगे यहाँ पर, इसे यहाँ पर लिखेंगे कि ऐसे बताएं कि in triangle A B C, यहाँ जो ट्राइंगल बनाए ये तो मैंने पहले ओरली लिख दिया कि हाँ भाई ये थ्री अपॉन फोर होता है। फिर in triangle A B C उसमें बताएंगे कि ट्राइंगल एबीसी में साइन ए, तो साइन ए की फार्मूला बनती है अपोजिट एंड हाइपोटेनियस, तो अपोजिट कौन सा, बीसी और हाइपोटेनियस एसी, ऐसा ना। Sine A equal to BC upon AC, बराबर। एंड बीसी अपॉन एसी में उसकी वैल्यू साइन ए की वैल्यू दी गई है थ्री अपॉन फोर, बराबर। बीसी अपॉन एसी वो साइन ए की फार्मूला आती है तो उसके हिसाब से वैल्यू दी गई है थ्री अपॉन फोर, मतलब लिख सकते हैं ना कि बीसी में थ्री एंड एसी में फोर। अब इसके बेस पर हमें कॉस और टेन ढूंढना है, लेकिन कॉस और टेन तब मिलेगा कि जब हमें ये तीनों साइड मिल जाए। दो साइड मिल गई ना, क्या हम B C three A C four, तो उसके अकॉर्डिंग ये ढूंढ सकते हैं ना ए बी, किससे ढूंढ सकते हैं, पाइथागोरस की फार्मूला से। तो यहाँ पे अब वैसे ही पाइथागोरस की फार्मूला यूज करें, ये खाली एक स्टेप इसमें एक्स्ट्रा हुआ कि साइन की वैल्यू दी गई थी तो उस पर से ट्राइंगल में ये दो वैल्यू हमने सपोज की। तो यहाँ पर पाइथागोरस की फार्मूला रखें कि ए सी स्क्वायर, ये जो एंगल बी है 90 डिग्री, उसके सामने हाइपोटेनियस से शुरुआत करते हैं कि A C square equal to A B square plus B C square, A B square plus B C square. Means इसमें ए सी स्क्वायर, तो ए सी की वैल्यू कितनी, फोर, फोर का square equal to A B square, तो ए बी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, प्लस बी सी स्क्वायर, तो बी सी पे लिखेंगे थ्री का स्क्वायर, बरोबर, ऐसे ही वैल्यू लिखी जाएगी ना, जिसमें आगे कंटिन्यू करें तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन इक्वल टू ये ए बी स्क्वायर और प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन। अब क्या होगा, ए बी अगर ढूंढना है तो नाइन माइनस में, तो यहाँ हो जाएगा A B square equal to sixteen minus nine, बराबर ना, नाइन को माइनस किया, means A B square equal to sixteen minus nine कितना होगा, सेवन, सेवन होगा ना, सिक्सटीन माइनस नाइन सेवन हुआ, और ए बी स्क्वायर उसका स्क्वायर रूट, तो सेवन का स्क्वायर रूट निकलता है, नहीं निकलता। अगर सेवन का स्क्वायर रूट नहीं निकलता तो ए बी इक्वल टू लिखेंगे रूट सेवन, बराबर, ए बी की वैल्यू रूट सेवन मिल जाएगी। मतलब यहाँ जो ए बी फाइंड करना था उसकी वैल्यू मिल गई रूट सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये वैल्यू मिल गई। तो अब हमें मेनली क्या ढूंढना था जो क्वेश्चन में पूछा हुआ था, क्वेश्चन में पूछा हुआ था कि कॉस ए ढूंढो और टेन ए ढूंढो।
तो पहले कॉस ए ढूंढे, तो कॉस की फार्मूला क्या, कॉस की फार्मूला आती है एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस। ये कॉस की फार्मूला ना, एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस। तो उसके हिसाब से ये कॉस, कॉस ए, तो ए के अकॉर्डिंग देखेंगे एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, ए की एडजेसेंट, उसके पास में साइड हुई ये A B and hypotenuse, hypotenuse हुआ ये ए सी, बरोबर ना। तो इसका मतलब कॉस ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, A B upon A C, बरोबर। ये वैल्यू हमें फाइंड करनी है ए की, तो उसके पास में ये एडजेसेंट साइड अपॉन हाइपोटेनियस, तो A B upon A C, A B की value root seven, A B की value root seven upon A C पे फोर, ये मिल गई कॉस की वैल्यू, बरोबर। वैसे ही ढूंढे अब टेन की वैल्यू कि टेन ए, तो टेन की फार्मूला क्या आती है, टेन की फार्मूला आती है opposite side upon adjacent side, बरोबर। तो अपोजिट साइड टेन ए, तो ए की अपोजिट साइड कौन सी, अपोजिट साइड ये बी सी और एडजेसेंट साइड पास में साइड कौन सी, ए बी। तो मतलब टेन ए उसकी फार्मूला आ जाएगी B C upon A B, बरोबर। ये वैल्यू आ जाएगी ना B C upon A B, कि जहां पर बी सी उसकी फार्मूला क्या, उसकी वैल्यू क्या, थ्री, बी सी की वैल्यू थ्री और upon A C A B, A B की value root seven, three upon root seven, ये टेन की वैल्यू, बरोबर मिल गई ना। इसमें भी दोनों वैल्यू है कि नहीं। इसमें खाली स्टार्टिंग में चेंज किया कि आपको साइन की वैल्यू दी गई थी थ्री अपॉन फोर, तो उस पर से पहले ट्राइंगल बनाया ना हमने, समझ आया ना ये वैल्यू पर से ट्राइंगल हमने कैसे बनाया, ठीक है। तो ये थर्ड वाले क्वेश्चन को भी अच्छी तरह से लिखो, समझो उसे। तो फोर्थ वाला क्वेश्चन देखें, बराबर।
देखो कि अब, अब फोर्थ में कैसे दिया हुआ है, फोर्थ में लिखा हुआ है आपके क्वेश्चन में कि given 15 cot A equal to 8 then find sine A and sec A. यहाँ पर ऐसे दिया हुआ है 15 कॉट ए इक्वल टू 8, तो उसके ऊपर से साइन और सेक हमें ढूंढना है, ये दो चीज़ें फाइंड करनी है ना। तो इसमें भी 15 कॉट ए इक्वल टू 8, तो पहले ट्राइंगल तो बनाए ना, मिलेगी सब वैल्यू ट्राइंगल पर से ही, पहले राइट एंगल ट्राइंगल तो बनाना ही पड़ेगा। और उससे भी पहले यहाँ जो वैल्यू दी गई है 15 कॉट ए इक्वल टू 8, तो उसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि यहाँ पर 15 को अगर डिवाइड में ले जाएं तो cot A, cot A equal to eight upon fifteen ऐसा लिख सकते हैं, cot A equal to eight और अपॉन 15 लिख सकते हैं ना, क्योंकि देखो कोई भी वैल्यू जब हम ढूंढते हैं तो रेशियो में ही मिलती है ना, या कहो फ्रैक्शन में ही मिलती है ना, हमें अपॉन में ही मिलती है ना। तो ये भी तो एट अपॉन फिफ्टीन वो हमने कर दिया। अब अगर यहाँ पर जो मैं ट्राइंगल बनाऊं कि अगर कोई मैं ट्राइंगल यहाँ पर बनाऊं, उसे नाम दे दूं यहाँ पर कि ट्राइंगल ए बी सी, वैसा ही नाम कि ये बी राइट एंगल। देखो यहाँ पे भी कॉट ए दिया हुआ है तो ए को राइट एंगल पे नहीं लिखेंगे, बी को लिख दिया। तो कॉट ए, तो उसकी अगर फार्मूला इसमें लिखे ना, जैसे पहले में लिखा था इससे पहले वाले क्वेश्चन में, ऐसे लिख सकते हैं कि in triangle A B C, triangle A B C में कॉट ए, तो कॉट ए की फार्मूला क्या आती है, कॉट की फार्मूला क्या, कॉट की formula adjacent side upon hypotenuse, sorry opposite side, adjacent side upon opposite side, cot की फार्मूला ना, बराबर। तो यहाँ कॉट ए, तो ए के हिसाब से एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, एडजेसेंट साइड हो गई ये ए बी, और हाइपोटेनियस कौन सा हुआ, सॉरी अपोजिट साइड कौन सी हुई, तो अपोजिट साइड हो गई उसमें बी सी, बराबर, adjacent side and opposite side. तो ए के हिसाब से एडजेसेंट साइड हो गई A B upon opposite side, तो उसकी अपोजिट साइड हो गई बी सी, जिसकी वैल्यू दी गई है, कॉट की वैल्यू भी दी गई है एट अपॉन फिफ्टीन, बराबर ना, एट अपॉन फिफ्टीन, मतलब उसके हिसाब से A B equal to eight हो गया सामने, A B equal to eight centimetre हो गया and B C equal to fifteen centimetre हो गया, बराबर। उसके हिसाब से ऐसा ही हुआ ना कि हमने कॉट की फार्मूला रखी A B upon B C adjacent and opposite side, तो उनकी वैल्यू दी गई थी एट अपॉन फिफ्टीन, मतलब ए बी एट और बी सी फिफ्टीन, ऐसे हुआ ना ये, बराबर। और अगर ये हो गया तो ये दो साइड आपको मिल गई। अब जो हमें बाकी के दो ढूंढने हैं, क्या ढूंढना है, साइन और सेक, साइन और सेक ढूंढना है, तो उसके लिए पहले तीसरी साइड हमें पता होनी चाहिए ना, बराबर। तो पहले वो साइड ढूंढे, वो भी किससे ढूंढेंगे, पाइथागोरस की फार्मूला से। इसमें भी वैसे ही अगर पाइथागोरस की फार्मूला यूज करें, राइट एंगल के सामने ए सी से स्टार्ट होगा कि A C square equal to A B square plus B C square, A C square equal to A B square plus B C square. So A C square equal to A B square, तो ए बी पे कितना लिखेंगे, एट, एट का square plus B C square, तो बी सी पे लिखेंगे फिफ्टीन, फिफ्टीन का स्क्वायर, मीन्स के A C square equal to eight का स्क्वायर सिक्सटी फोर प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव, फिफ्टीन का square two twenty five, means A C square equal to sixty four plus two twenty five, वो कितना हो जाएगा टू एटी नाइन।
289 ना, 225 प्लस 64, और उसका स्क्वायर रूट, तो 289 का स्क्वायर रूट हो जाएगा A C equal to 17। 289 का स्क्वायर रूट 17 होता है ना, बरोबर कि नहीं? मतलब यहाँ पर जो ए सी की वैल्यू चाहिए वो कितनी मिल गई हमें, 17 सेंटीमीटर मिल गई। क्लियर? और ये मिल गया ना हमें ए सी की वैल्यू, तो अब उस पर से जो हमें दो चीज़ें ढूंढनी है वो दो चीज़ें ढूंढ सकते हैं कि जैसे हमें पहले ढूंढना है उस क्वेश्चन में साइन ए, पहले क्या फाइंड करना है, साइन ए हमें फाइंड करना है। तो साइन ए, साइन की फार्मूला क्या, opposite side upon hypotenuse, opposite and hypotenuse. तो sine A according to A, A के हिसाब से अपोजिट साइड कौन सी, अपोजिट साइड ये बी सी, और हाइपोटेनियस कौन सा, हाइपोटेनियस तो यही ए सी, मतलब उसके हिसाब से फार्मूला आ जाएगा बी सी अपॉन ए सी, बराबर, बी सी अपॉन ए सी। और उसकी अगर वैल्यू लिखे ना, वैल्यू लिखें तो बी सी, बी सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 15, 15 सेंटीमीटर अपॉन ए सी, तो ए सी की वैल्यू कितनी, 17, 17 सेंटीमीटर, 15 अपॉन 17। ये मिल गई साइन की वैल्यू, बराबर। सिर्फ वैल्यू ही तो फाइंड करनी थी। अब साइन के बाद दूसरा ढूंढना है सेक, सेक ए, ठीक है। तो सेक की फॉर्मूला, सेक की फॉर्मूला क्या आती है, hypotenuse upon adjacent side, hypotenuse upon adjacent. तो मतलब यहाँ पर अकॉर्डिंग टू ए हाइपोटेनियस कौन सा हुआ, हाइपोटेनियस ये हुआ ए सी, और एडजेसेंट, तो एडजेसेंट कौन सा हुआ, ए बी, बराबर। मतलब इसमें क्या हो जाएगा, सेक ए में A C upon A B, A C upon A B, जहाँ ए सी की वैल्यू 17 अपॉन ए बी, तो ए बी की वैल्यू 8, 17 अपॉन 8। ये मिल गई हमें सेक की फॉर्मूला भी, वैल्यू भी, बराबर। समझ में आया क्वेश्चन? इसमें भी ऐसा ही था ना कि पहले कॉट ए दिया हुआ था, 15 को डिवाइड में लेके आए तो कॉट ए 8 अपॉन 15, ट्राइंगल पर से दो वैल्यू मिल गई है, और तीसरी वैल्यू ढूंढ कर फिर बाकी की वैल्यूज भी फाइंड कर ली। समझ आई बात? तो इसे भी अच्छी तरह से लिखो। तो उसके बाद फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखे, सेम ऐसा ही है, फिफ्थ वाला क्वेश्चन देखे फिर, ओके। देखो कि अब क्वेश्चन नंबर 5 में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 5 में दिया हुआ है कि given sec theta equal to 13 upon 12, calculate all other trigonometric ratios. यहाँ पर सेक थीटा, सेक की वैल्यू दी गई है 13 अपॉन 12, सेक थीटा दिया हुआ है, मतलब आप अल्फाबेट कोई भी लिख सकते हो उसमें, बराबर ना। थीटा मतलब एंगल हुआ ना। Sec theta equal to 13 upon 12 है, then find all other trigonometric ratio. मतलब जो 6 रेशियो आते हैं ना उसमें से सेक की वैल्यू दी गई है, बाकी सबकी वैल्यू हमें ढूंढनी है, सबकी वैल्यू ढूंढनी है। तो इजी है, जैसे पहले दो दो वैल्यू ढूंढनी थी, साइन ढूंढो, सेक ढूंढो, कॉस ढूंढो, दो दो, अब इसमें सबकी सब ढूंढनी है। कोई बात नहीं, सबसे पहले ट्राइंगल तो बनाया ना,
बराबर ना। सबसे पहले जो है वो यहाँ पर ट्राइंगल तो बना ले एक, तो उसके हिसाब से बाकी सब वैल्यूज़ मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर सपोज ऐसे ही हम एक राइट एंगल ट्राइंगल बना रहे हैं कि जहाँ राइट एंगल ट्राइंगल में इसमें थीटा ही दिया हुआ है, नाम तो कोई भी नहीं दिया हुआ है, तो अपने हिसाब से कोई भी नाम लिख सकते हो, A B C X Y Z, जो नाम आपको लिखना हो। और यहाँ थीटा पर भी जो नाम आपको लिखना हो वो नाम लिख सकते हो। पहले तो दिया हुआ होता था ना सेक ए, या तो फिर जो है वो साइन सी दिए हुए थे अल्फ़ाबेट, यहाँ पर नहीं दिए हुए हैं, तो जो अल्फ़ाबेट आपको लिखना हो। मतलब देखो कि यहाँ पर ये सेक थीटा दिया हुआ है, सपोज मैं इसे ए को ही थीटा समझूं, इसी के अकॉर्डिंग अगर मैं चल रहा हूँ ए के अकॉर्डिंग, तो ऐसे हुआ कि सेक ए इक्वल टू, तो सेक की फार्मूला क्या, सेक की फार्मूला आती है hypotenuse upon adjacent side, hypotenuse upon adjacent side. तो ये अगर ए है ना तो उसका हाइपोटेनियस माने तो हाइपोटेनियस कौन सा होगा, ए सी, और एडजेसेंट साइड, एडजेसेंट साइड कौन सी होगी, ए बी। इसका मतलब ऐसे हो गया इसमें ए सी अपॉन ए बी, ये हुआ ना सेक ए, उसकी वैल्यू जो दी गई है ए सी अपॉन ए बी, और जिसका answer भी है thirteen upon twelve, A C upon A B उसका answer भी दिया हुआ है थर्टीन अपॉन ट्वेल्व। तो उसका मतलब कि ये ए सी इक्वल टू कितना हो गया, ए सी इक्वल टू थर्टीन सेंटीमीटर हो गया, बराबर। और A B, A B equal to कितना हो गया, A B equal to twelve centimetre हो गया, बराबर। अब हमें बाकी के पांचों ढूंढने हैं, ये पांचों हमें वैल्यूज फाइंड करनी है पांचों रेशियोज की। तो वो वैल्यू कब मिलेगी कि जब ये ट्राइंगल में दो वैल्यू मिल गई थर्टीन ट्वेल्व, पहले ये ढूंढ लेना बी सी, तो उसके ऊपर से बाकी सब मिल जाएगी हमें, ठीक है। तो देखो, और वो बी सी कैसे ढूंढेंगे, वही पाइथागोरस की फार्मूला से, कि यहाँ पर भी पाइथागोरस की फार्मूला लगाएं, राइट एंगल के सामने है हाइपोटेनियस, तो वहाँ से फार्मूला शुरू होती है, A C square equal to A B square plus B C square, बराबर, A C square equal to A B square plus B C square. तो जहाँ पर ए सी स्क्वायर, तो ए सी की वैल्यू दी गई है thirteen, thirteen square equal to A B square, तो ए बी की वैल्यू ट्वेल्व, ट्वेल्व का square plus B C square, तो प्लस बी सी स्क्वायर वो हमें फाइंड करना है, बराबर। तो यहाँ थर्टीन का स्क्वायर, तो थर्टीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, बराबर। थर्टीन का square one sixty nine equal to twelve square, तो ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा वन फोर्टी फोर, वन फोर्टी फोर और प्लस, प्लस ये बी सी स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ बी सी स्क्वायर फाइंड करना है तो 144 माइनस में, मतलब ऐसे हो जाएगा कि B C square equal to 169 minus 144, ऐसे ना, 144 माइनस में means B C square equal to हो जाएगा 25, 169 माइनस 144 25, और 25 का square root B C equal to मिल जाएगा 5। मतलब ये बी सी की वैल्यू भी कितनी मिल गई, 5 सेंटीमीटर मिल गई, बरोबर। अब ये मिल गई, तीनों साइड पता चल गई, तो अब उसके ऊपर से ये बाकी सब ढूंढ लेना, है कि नहीं, सबके सब ढूंढ लें कि देखो जैसे पहले साइन फाइंड करें कि उसे साइन थीटा लिखो, साइन ए लिखो, जो आपको लिखना हो, क्योंकि भाई मैंने थीटा ए को ही सपोज किया ना, इसमें तो नाम दिया हुआ ही नहीं था, तो नाम लिखो यहाँ पे ए तो भी ठीक है, सिर्फ थीटा लिखो तो भी ठीक है। तो अगर साइन थीटा की वैल्यू ढूंढें तो फॉर्मूला आती है अपोजिट एंड हाइपोटेनियस। तो अब यहाँ ए के अकॉर्डिंग अपोजिट साइड कौन सी हुई, बी सी, और हाइपोटेनियस कौन सा हुआ, ए सी। मतलब क्या बन जाएगा उसमें, बी सी अपॉन ए सी, बरोबर ना, बी सी अपॉन ए सी के जहाँ बी सी की वैल्यू, तो बी सी की वैल्यू फाइव, फाइव सेंटीमीटर और ए सी, ए सी की वैल्यू 13, तो ये साइन की वैल्यू मिल गई। पांचों वैल्यू ढूंढनी है, बस ऐसा ही ढूंढेंगे ना, पहली वैल्यू मिल गई, अब बाकी की वैल्यू ढूंढें। फिर साइन के बाद कॉस की वैल्यू ढूंढें कि कॉस थीटा उसकी वैल्यू ढूंढे। तो कॉस की फार्मूला क्या, फार्मूला आती है एडजेसेंट एंड हाइपोटेनियस, बराबर, एडजेसेंट एंड हाइपोटेनियस। तो adjacent side, adjacent side theta के हिसाब से एडजेसेंट ये हुई ए बी और हाइपोटेनियस ए सी, मतलब कॉस थीटा आएगा उसमें ए बी अपॉन ए सी, है कि नहीं, ए बी अपॉन ए सी के जहाँ ए बी की वैल्यू 12 और ए सी की वैल्यू 13, 12 अपॉन 13, बराबर। ये कॉस की भी वैल्यू मिल गई। फिर अब टेन की वैल्यू ढूंढे, सब एक एक करके सबकी वैल्यू ढूंढनी है ना, कि टेन की वैल्यू ढूंढें, उसकी फार्मूला आती है opposite side and adjacent side. तो यहाँ थीटा के हिसाब से अपोजिट साइड कौन सी हुई, ए के हिसाब से अपोजिट साइड बी सी और एडजेसेंट साइड कौन सी हुई, ए बी, मतलब उसमें आ जाएगा B C upon A B, ऐसे होगा ना, B C upon A B के जहाँ बी सी की वैल्यू 5 और ए बी की वैल्यू 12, बी सी की वैल्यू 5 और ए बी की वैल्यू 12, 5 अपॉन 12, ओके, टेन की वैल्यू भी मिल गई। उसके बाद कॉसेक की वैल्यू, कि कॉसेक की वैल्यू ढूंढ सकते हैं, उसकी फार्मूला आती है हाइपोटेनियस एंड अपोजिट साइड। तो हाइपोटेनियस कौन सा, हाइपोटेनियस हो गया ये ए सी और opposite side, opposite side B C, मतलब उसमें ढूंढ सकते हैं ये ए सी अपॉन बी सी, बरोबर। ए सी की वैल्यू 13 और बी सी की वैल्यू 5, 13 अपॉन 5, बरोबर। मैंने आपको पहले ही नोट करवाया था, पता है कि ये तीन और बाकी के तीन इसके रेसिप्रोकल होते हैं, उल्टे होते हैं ना। तो जैसे ये कॉसेक, वो कॉसेक साइन का रेसिप्रोकल होता है, होता है कि नहीं? देखो चेक करो वैल्यू में भी, ये जो साइन मिला तो उसका ही रेसिप्रोकल कॉसेक है ना, ये फाइव अपॉन थर्टीन, तो ये थर्टीन अपॉन फाइव है कि नहीं? फार्मूला से फाइंड किया तो भी वैसा ही ना, बरोबर। उसके बाद कॉसेक के बाद सेक, तो सेक की वैल्यू तो मिल चुकी थी, वो तो दी हुई थी ना, उसके बेस पर ही तो सभी ढूंढे। और चेक करना हो ना तो चेक करो, देखो सेक जो है वो कॉस का रेसिप्रोकल होता है, यहाँ पे कॉस जो मिला ट्वेल्व अपॉन थर्टीन, तो देखो उसी का ही रेसिप्रोकल था ना ये थर्टीन अपॉन ट्वेल्व, है कि नहीं? और फिर कॉट, सेक के बाद आखिरी कॉट ढूंढे कि कॉट थीटा, ये कॉट किसका रेसिप्रोकल होता है? टेन का रेसिप्रोकल। आप टेन का रेसिप्रोकल लिखो तो भी ठीक है, अगर फॉर्मूला से करो तो भी ठीक है, adjacent and opposite side. नहीं तो टेन का रेसिप्रोकल ये B C upon A B, तो उसका रेसिप्रोकल आ जाता है A B upon B C. ये कॉट में हुआ कि नहीं? ये एडजेसेंट साइड ए बी और अपोजिट साइड बी सी। वैल्यू में लिखेंगे यहाँ फाइव अपॉन ट्वेल्व, तो इसका ट्वेल्व अपॉन फाइव, बरोबर कि नहीं? तो ये मिल गई ना बाकी की सभी वैल्यू। एक वैल्यू दी गई थी हमें सेक की वैल्यू, तो उसके बेस पर बाकी सभी ढूंढी हमने। तो ऐसे कोई भी वैल्यू दी गई हो बाकी के सब ढूंढ सकते हैं कि नहीं? समझ आ रही है ना बात? यहाँ तो सेक दिया हुआ था, सेक की जगह अगर कोई भी दिया हुआ होता, कॉस साइन टेन कॉट कुछ भी होता, तो उसके ऊपर से बाकी की सभी वैल्यू मिल सकती है कि नहीं? पहले ट्राइंगल बना लो, ट्राइंगल में तीनों साइड ढूंढ लो पाइथागोरस से, फिर ये तीनों साइड अगर मिल गई तो बाकी सब मिल जाएगा उस पर, बरोबर? समझ आई? तो आज क्लियर हुआ थोड़ा कि भाई ये वैल्यू सब हम लोगों को कैसे फाइंड करनी है, ठीक है ना? तो आज जैसे ये सम्स देखे ना हमने, इसे अच्छी तरह से लिखना, अच्छी तरह से रिवाइज करना। तो अब उसके बाद वाले जो क्वेश्चंस हैं, आगे के क्वेश्चंस हैं, वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.